चलिए हेलो बच्चों, तो आज हम लोग नया टॉपिक के साथ मिलेंगे। छोटा टॉपिक है, कम समय का है, और इसमें हम आपको बताने जा रहे हैं कि hydrocarbon और hydrocarbon derivatives क्या होता है, hydrocarbon और hydrocarbon व्युत्पन्न क्या होता है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। और फिर, अ, इसी के से संबंधित कल का जो टॉपिक होगा वो hydrocarbon और उसके derivatives का नामांकन कैसे करते हैं उस पर होगा। तो चलिए आज लेट स्टार्ट करते हैं hydrocarbon और hydrocarbon derivatives. पहले पहचानने सिखाते हैं। देखिए hydrocarbon, ठीक है, और hydrocarbon derivatives किसे कहते हैं ये देखना। इसका हिंदी लिखेंगे हम तो hydrocarbon और hydrocarbon व्युत्पन्न, ये दो चीज है, दोनों को हम पहचानेंगे। Hydrocarbon किसे कहते हैं बच्चा जी? तो जिसमें हाइड्रोजन के साथ कार्बन हो उसको hydrocarbon कहते हैं। <coughs> सिंपल डेफिनेशन है। किसे कहेंगे hydrocarbon? तो कार्बन प्लस हाइड्रोजन, इसको क्या बोलेंगे? Hydrocarbon बोलेंगे। सीधा सिंपल, जिस भी ऑर्गेनिक कंपाउंड में कार्बन के साथ हाइड्रोजन दिख जाए उसको बोलेंगे hydrocarbon. मतलब कार्बन हो और कार्बन के साथ हाइड्रोजन हो तो इसे क्या कहेंगे? Hydrocarbon कहेंगे। मतलब समझे, जैसे कार्बन विद हाइड्रोजन, ठीक है, कार्बन के साथ क्या होगा? हाइड्रोजन होगा, तो इसे hydrocarbon कहेंगे। और बच्चा जी hydrocarbon derivatives किसे कहेंगे? व्युत्पन्न मतलब होता है जो उत्पन्न हुआ हो, मतलब जो डिराइव्ड हुआ हो। किससे डिराइव हुआ हो? तो का-, हाइड्रोजन और कार्बन के साथ जो अलग हो, मतलब देखिए जैसे कार्बन भी हो प्लस हाइड्रोजन तो हो, ये दोनों तो रहेगा, क्यों? क्योंकि इसका नाम hydrocarbon है। अब derivatives का मतलब होता है कि कार्बन हाइड्रोजन तो है और इसके अलावा भी इसमें जैसे दूसरे एलिमेंट जैसे ऑक्सीजन हो, नाइट्रोजन हो, सल्फर हो, सीएल हो, dot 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 dot, ये सभी हो, तो इसको क्या बोलेंगे? Hydrocarbon derivatives. है ना मजेदार बात? आप समझे hydrocarbon किसे कहेंगे? <coughs> जिसमें कार्बन के साथ हाइड्रोजन हो। और hydrocarbon derivatives किसे कहेंगे? जिसमें कार्बन के साथ हाइड्रोजन तो हो ही, साथ में हाइड्रोजन के अलावा भी दूसरे दूसरे तत्व हो, दूसरे दूसरे एलिमेंट हो, तो इसे hydrocarbon कहते हैं, derivatives कहते हैं, और इसे hydrocarbon कहते हैं। है ना मजेदार बात? अब देखिएगा hydrocarbon में क्या हुआ, कैसे डिफाइन करोगे? सर आप कह सकते हो कि हाइड्रोजन के साथ जब भी कार्बन आए तो उसे hydrocarbon कहते हैं, और हाइड्रोजन कार्बन तो हो ही और साथ में ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और अदर भी एलिमेंट हो उसे hydrocarbon derivatives कहते हैं। The compounds, organic compounds which have only hydrogen and carbons are present is called hydrocarbon, and the compound Which have hydrogen, carbon and other atoms are present is called hydrocarbon derivatives. आइए कुछ एग्जाम्पल से समझते हैं, छोटा वीडियो बनाना है इसलिए देखिए, देखिएगा जैसे मान लीजिए सी एच फोर, क्या कहते हैं आप, क्या इसमें कार्बन है? हाँ है। क्या इसमें हाइड्रोजन है? बिल्कुल है। तो कार्बन भी है, हाइड्रोजन भी है, तो इसको क्या कहेंगे आप? Hydrocarbon कहेंगे। बिल्कुल सिंपल है कि नहीं बताइए? हाँ, तो इसके क्या कहेंगे? Hydrocarbon कहेंगे। बताइए सी टू एच सिक्स क्या कहते हैं आप इसको? कार्बन के साथ हाइड्रोजन है तो हाँ ये भी hydrocarbon है और ये भी hydrocarbon है, है कि नहीं है? ये भी hydrocarbon है, ये भी hydrocarbon है। चलिए जैसे सी सिक्स एच सिक्स बताइए क्या ये hydrocarbon है? हाँ है, क्योंकि सर कार्बन तो है और साथ में हाइड्रोजन भी है, इसलिए इसको क्या कहेंगे? Hydrocarbon कहेंगे। समझ में आया नहीं? कार्बन के साथ हाइड्रोजन हो तो hydrocarbon, कार्बन के साथ हाइड्रोजन हो और अदर कोई आ जाए तो hydrocarbon derivatives कहलाता है। एकदम सिंपल फिनोमेना है। चलिए और ले ले बच्चा जी, सी फोर एच टेन क्या कहते हो? Hydrocarbon है? हाँ बिल्कुल है। सी फाइव और एच ट्वेल्व क्या hydrocarbon है? बिल्कुल है। तो इसमें देख रहे हैं, है ना मजेदार बात, हर जगह कार्बन भी है और उसके साथ हाइड्रोजन भी है, इसलिए ये hydrocarbon है। बिल्कुल सिंपल फंडा। अब इधर आइए, आइए हम चेक करते हैं। जैसे देखिए सी डबल बॉन्ड ओ और एच, अरे रे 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 रे, अब आपको टेंशन होना चाहिए क्या होगा ये, लेकिन हमने तो पढ़ा है कि सर आप ही ने बताया कार्बन के साथ हाइड्रोजन भी हो और अदर एलिमेंट भी हो तो ये hydrocarbon derivatives होगा, hydrocarbon व्युत्पन्न होगा। क्या कहते हैं? सही बात है। आइए एक और देख लेते हैं, ओ और एच क्या कहते हो? कुछ ख्याल है? कार्बन या हाइड्रोजन या hydrocarbon या hydrocarbon derivatives, तो hydrocarbon derivatives होगा क्योंकि कार्बन के साथ हाइड्रोजन भी है और दूसरा तत्व भी है, दूसरा एलिमेंट भी है। क्या कहते हैं? सही है। जैसे देखिए C H three C triple bond N, hydrocarbon derivatives है ना। चलिए और देखते हैं C two H five O H क्या कहते हैं? Hydrocarbon है कि hydrocarbon derivatives है? तो ये भी hydrocarbon derivatives ही होगा। क्यों? क्योंकि कार्बन भी है, हाइड्रोजन भी है और साथ में अल्कोहल भी है, तो इसका भी नाम क्या होगा? Hydrocarbon derivatives होगा। आइए और देखते हैं C double bond O O C double bond O और एच और एच, क्या ये भी hydrocarbon derivatives है? बिल्कुल है, क्योंकि कार्बन भी है, हाइड्रोजन भी है और ऑक्सीजन भी है, तो इसे भी आप hydrocarbon derivatives ही कहेंगे। आइए और देखें कुछ। चलिए C S three C S two N S two. क्या बच्चा जी ये hydrocarbon है या hydrocarbon derivatives है? तो hydrocarbon derivatives है। कैसे? सिंपल फंडा, कार्बन भी है, हाइड्रोजन भी है और नाइट्रोजन भी है, तो ये hydrocarbon derivatives है कि है नहीं है? बिल्कुल है। मज़ेदार बात है कि नहीं है? बिल्कुल मज़ेदार बात है। क्या मज़ेदार बात है कि सर हमने आपने समझाया था कि कार्बन हो, हाइड्रोजन हो और अदर एलिमेंट जब भी दिखे तो कुछ भी मत सोचना है, सीधे hydrocarbon derivatives की बात करना है। और अगर सिर्फ कार्बन के साथ हाइड्रोजन हो तो सिर्फ और सिर्फ hydrocarbon सोचना है। बिल्कुल एकदम फीलिंग लेना है, चिल वाला फील आएगा आपको। देखो जैसे C S three, C double bond O और सी एस थ्री, इसका नाम है, ये भी hydrocarbon derivatives है, बिल्कुल है, कार्बन भी है, हाइड्रोजन भी है और ऑक्सीजन भी है। ये सब कंपाउंड के नाम सिखाएंगे एकदम चुटकी में। आप आईपैक नेम और कॉमन नेम, आईयूपीएसी नेम और कॉमन नेम का मास्टर बन जाएंगे, किंग ऑफ कॉमन नेम और आईयूपीएसी नेम बना देंगे आपको। आपको बिल्कुल टेंशन मत लेना है। देखते चलिए, ये सब का नाम आपका टिप पे होगा, फिंगर पे होगा। बिल्कुल देखिए, क्या ये hydrocarbon है? बिल्कुल है। चलिए C double bond O, O और सी एस थ्री, क्या ये भी hydrocarbon है? बिल्कुल है। सी डबल बॉन्ड ओ और सी एल और एच, क्या ये भी hydrocarbon है? नहीं, ये दोनों hydrocarbon नहीं है, ये hydrocarbon derivatives है। क्या कहे हमने? Hydrocarbon derivatives, <coughs> hydrocarbon और hydrocarbon derivatives. Hydrocarbon उसे कहेंगे सर जी जिसमें कार्बन के साथ हाइड्रोजन हो, जिसका एग्जाम्पल भरा पड़ा है। और hydrocarbon derivatives उसे कहेंगे जिसमें कार्बन भी हो, हाइड्रोजन भी हो और अदर एलिमेंट भी हो। क्लियर है पूरा तरीके से? उसे hydrocarbon derivatives के नाम से जाना जाएगा। क्लियर है? आप समझ गए बढ़िया तरीके से hydrocarbon किसे कहा जाता है, hydrocarbon derivatives किसे कहा जाता है। दो मिनट देखिए आप, फिर देखते हैं। चलिए अब हम कुछ एग्जाम्पल क्या करते हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है hydrocarbon और hydrocarbon derivatives को पहचानने का। Hydrocarbon और hydrocarbon derivatives में क्या एग्जाम्पल, क्या दिक्कत है, वो आप आराम से पहचान सकते हैं। तो आज का जो लेक्चर है हमारा वो hydrocarbon और hydrocarbon derivatives को पहचानने का है। तो सर जी आखिर hydrocarbon और hydrocarbon derivatives को क्या कहेंगे? तो hydrocarbon hydrocarbon derivatives को organic compound कहेंगे। बस इतना। इसके बाद फिर आगे देखते हैं हम। चलिए तब तक के लिए thank you.